नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की वीडियो MBBS से रिलेटेड है। मैं कंट्री का जो डिस्कस करूंगा वो है सर्बिया। बेलग्रेड इसकी कैपिटल है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये जो कंट्री है ये ईयू कंट्री तो नहीं है, लेकिन ये वेटिंग लिस्ट में है यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन करने के लिए। तो कुछ कंट्रीज़ हैं, मैं उनके नाम बताऊंगा कि वो वेटिंग लिस्ट में हैं, उन्होंने भी अपना ईयू में ज्वाइन करने के लिए अपनी एप्लीकेशंस डाली हैं, बट अभी तक उन्होंने बहुत सारी कंडीशंस फुलफिल नहीं की हैं। That reason they are in the waiting list. तो अभी जो सर्बिया है इन जो कंट्रीज़ के टॉप में है, जो आने वाले टाइम में मे भी ईयू के साथ ज्वाइन कर सकती है। जैसे मैं मोल्डोवा की बात करूं, सर्बिया की बात करूं, अल्बेनिया की बात करूं, मैसिडोनिया की बात करूं, तो यहाँ पर भी MBBS के ऑप्शंस हैं। ये मैंने जो चार कंट्रीज़ आपको बताई हैं, वहाँ की universities are the good universities हैं। मैं नहीं बता रहा हूँ, आप खुद भी जाकर uh, वहाँ की रिस्पेक्टिव यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हैं। तो सर्बिया के अंदर वहाँ पर तीन मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ हैं। एक तो यूनिवर्सिटी ऑफ बेलग्रेड है, तो दूसरी जो यूनिवर्सिटी है वो है नोवी सैड, और third one university of NIS। तो ये तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पर, जहाँ पर आप अपनी मेडिसिन की डिग्री, जो कि MBBS की डिग्री सिक्स इयर्स की कर सकते हैं। इवन यहाँ पर भी लाइसेंस का प्रोविज़न है, जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ का लाइसेंस भी ले सकते हैं। अगर मैं फीसिस की बात करूँ, यहाँ की जो फ़ीस है पचपन सौ यूरो से स्टार्ट होकर five thousand five hundred euro से स्टार्ट होकर seven thousand five hundred sorry seven thousand euro तक की है। मतलब पचपन सौ से लेकर सेवन थाउजेंड यूरो की है पर ईयर की। तो यहाँ पर भी हमने ट्रांसफ़र के स्टूडेंट्स कुछ भेजे हैं जो यूक्रेन से इफ़ेक्टेड थे, आ, उनको भेजा है। इवन अगर आपने 2023 में सितंबर में यहाँ पर जाना है तो आपको आज से ही प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का बजट नहीं होता यूरोपियन कंट्रीज़ के लिए, शेंगन कंट्रीज़ के लिए जाने के लिए, क्योंकि उनका जो बजट है सेवन थाउजेंड से स्टार्ट होकर सोलह हज़ार यूरो तक का रहता है, सेवन थाउजेंड से लेकर सिक्सटीन थाउजेंड यूरो का पर ईयर का, जो यूरोपियन और शेंगन कंट्रीज़ हैं। तो फिर बच्चे कहते हैं कि हमारा वहाँ पर बजट नहीं है, हमें कोई और कंट्रीज़ बता दी जाए जो कि यूरोपियन यूनियन के साथ में हो या यूरोपियन यूनियन में ज्वाइन करने आ, आ, के लिए वेटिंग लिस्ट में हो, तो उनको वी आर रिकमेंडिंग कि यहाँ पर आप अपना एडमिशन डालें। मैंने मोल्डो का मोल्डोवा का भी नाम लिया है। मोल्डोवा के अंदर भी एक ही यूनिवर्सिटी है, उसकी भी फ़ीस पाँच हज़ार यूरो की है। वहाँ पर भी हमने काफ़ी स्टूडेंट्स को भेजा है, आइदर वो यूक्रेन से अफेक्टेड थे या न्यू स्टूडेंट्स थे, उनको भी वहाँ पर एडमिशन करवा कर दिया है। तो अगर आपका एम 2023 में 2023 में MBBS के लिए अब्रोड जाने का है तो Crown Immigration के पास नंबर ऑफ ऑप्शंस हैं। छोटी मोटी कंट्रीज़ में तो हम आपको इजीली भेज सकते हैं, यहाँ पर कोई कंपटीशन नहीं है, ऑन द बेसिस ऑफ आपके प्रीवियस परसेंटेज के ऊपर एडमिशन्स मिल जाता है, वहाँ पर तो हम आपको भेज ही देंगे। वहाँ पर जैसे मैं अर्मीनिया, जॉर्जिया, अजरबैजान, ऐसी रशिया या ऐसी बेलारूस ऐसी कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस करूँ जहाँ पर तो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट जाते हैं, कंपेरेटिवली वहाँ से जो मैंने अभी कंट्री आपको सर्बिया बताई है उनसे कंपेरेटिवली बेटर है। बट बजट है तो फिर यूरोपियन यूनियन के आ, में ही आप अपना एडमिशन्स देखें। अभी 2023 में जिन्होंने MBBS के लिए अब्रोड में जाना है तो उनको आज से ही प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, क्योंकि डिपेंड है आपका बजट और आप कौन सी कंट्री में जाना चाहते हैं। कुछ कंट्रीज़ में एडमिशन्स का जो वहाँ पर प्रोसीजर है ऑन द बेसिस ऑफ आपकी प्रीवियस जो टेंथ ट्वेल्थ के परसेंटेज है उसके ऊपर है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन का जो प्रोसेस है on the basis of university अपना एक एग्ज़ाम लेती है जिसको हम यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्ज़ाम कहते हैं, <clears throat> उसमें जो कट ऑफ बनती है उसके बेसिस के ऊपर है। और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में इंटरनेशनल एग्ज़ाम्स होते हैं, जैसे मैं जैम सेट कहूँ, यू कैट कहूँ, बी मैट कहूँ, आई मैट एग्ज़ाम्स कहूँ या सेट एग्ज़ाम्स कहूँ, उसके बेसिस पर दे आर गिविंग. जैसे इंडिया के अंदर नीट चलता है, जैसे कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम है, ऐसी तरीके से डिपेंड है आपने जाना कहाँ है। तो शेंगन के अंदर भी मेरे पास नंबर ऑफ ऑप्शंस है, जैसे मैं रोमानिया, बुल्गारिया, क्रोएशिया और साइप्रस की बात करूँ, these are the European country. Even Schengen की जो अनदर कंट्रीज़ है, लाटविया, लथुनिया, जैसे मैं इस्टोनिया, इनमें भी हम MBBS के लिए भेजते हैं। जो अभी मैं ये नाम बता रहा हूँ, जब पोलैंड की बात करूँ, हंगरी की, स्लोवाकिया, स्लोवेनिया की बात करूँ, चेक रिपब्लिक की मैं बात करूँ, ग्रीस की बात करूँ, माल्टा की बात करूँ, इटली की बात करूँ या स्पेन की बात करूँ, तो यहाँ पर भी हम इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को भेजते हैं। तो डिपेंड है आपने कहाँ पर जाना है, आपका बजट क्या है, आप फर्दर चाहते क्या हैं, उसके अकॉर्डिंग हम आपको काउंसलिंग्स प्रोवाइड करते हैं। अभी फ़ॉरेन में जाने से पहले मैं हर एक पेरेंट्स, हर एक बच्चे को यही बताता हूँ कि अगर आपका एम अच्छी कंट्रीज़ में जाने का है, जैसे आप अपने बच्चे को नीट एग्ज़ाम्स के लिए बच्चे को टेंथ ट्वेल्थ टेंथ और इलेवेंथ में ही कोचिंग सेंटर में डाल देते हैं, तो इसी तरीके से जब आपने फ़ॉरेन में भी जाना है तो एटलीस्ट एक साल पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, एक साल पहले अपने कंसल्टेंट से संपर्क करना है, क्योंकि मैंने फिर बता दिया डिपेंड है कि आप कौन सी कंट्री में पढ़ने के लिए जा रहे हैं। कुछ कंट्रीज़ आपका आईएलटीएस भी मांगती हैं, कि आपने आईएलटीएस किया है या नहीं किया है, डिपेंड अगेन कि आपका मेन मोटो क्या है फॉरेन में डॉक्टर बनने का। इवन अगर यहाँ से आपने लाइसेंस लेना है, जो ड्यूरेशन है सिक्स ईयर का है, सिक्स ईयर कंप्लीट करने के बाद सिक्स से ट्वेल्व मंथ की आपको इंटर्नशिप करनी पड़ती है। इंटर्नशिप के बाद उनका एग्ज़ाम होता है लाइसेंसिंग एग्ज़ाम। आइदर आप डोमेस्टिक स्टूडेंट हैं, आइदर आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं, वो आपको लाइसेंसिंग एग्ज़ाम क्वालिफाई करना पड़ेगा। जो लाइसेंसिंग एग्ज़ाम है that is in Serbian language, तो सर्बियन लैंग्वेज भी आपको आनी चाहिए, बट आपकी जो इंटायर स्टडी है that will be in English में रहेगी। तो जब आप वहाँ पर पढ़ते हैं सिक्स ईयर में, तो उस टाइम हफ्ते में दो या तीन दिन या एक दिन आपकी सर्बियन लैंग्वेज की क्लास भी इंक्लूड है, आपको वो भी सीखनी पड़ेगी। तो बी टू करने के बाद, आप उस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद जब आपको लाइसेंस मिल जाता है तो you can practice as a full fledged doctor in Serbia और अनदर जो बाल्कन स्टेट है वहाँ पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये ये टाइप के आपको एडवांटेजेस मिल सकते हैं अगर आप सर्बिया में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं। हमारे चैनल के ऊपर नंबर ऑफ़ वीडियोस हैं related to MBBS in abroad, अगर उनको भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ब्राउज़ करके देख सकते हैं। हमारी एक प्लेलिस्ट है बनी हुई है सेपरेटली MBBS in abroad से रिलेटेड, आप उस प्लेलिस्ट में जाकर हम मेरी नंबर ऑफ़ वीडियोस देख सकते हैं जिनके अंदर मैंने बहुत सारी कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस किया है। अगर आपने वहाँ पर एडमिशन लेना है तो क्या प्रोसीजर है, आइदर वो ऑस्ट्रेलिया की बात करें, न्यूजीलैंड की बात करें, कनाडा की बात करें, जर्मनी की बात करें, यूएसए की बात करें, चाहे यूके और आयरलैंड की बात करें, तो उसमें एडमिशन लेने के प्रोसेस के बारे में भी मैंने एक्सप्लेन किया है। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.